कि ये सब क्या चल दा है ये सब मादाउजी के आदमें ये उनके लिए खड़े हैं जल्द से जल्द बाहर निकाल दो नाम आने तो डंडे इस्तिमाल करना डंडे का इस्तिमाल किया तो ये सारे आपको तोड़ के रख देंगे कौन हो तुम मैं मादा भाईया के साथ रहता हूँ बाड़ी अच्छी बनाई है बाड़ी नहीं मन अच्छा होना चाहिए स्टेट्मेंट अगर हो गया हो तो मैं पापा को ले जाओ मादा भाईया के बेटे हैं अज्जू तुम्हें अब भी लग रहा है कि अपने बाप को व वो एक मुझरिम है और मुझे नहीं लगता कि वो कानून के हाथों से बच पाएगा जाली नोटों की जो एंबुलेंस पकड़ी गई है वो तुम्हारे बाप के नाम पर है और जहां तक मैं जानता हूँ तुम्हारा बाप जाली नोटों का धंदा करने वाला बहुत बड़ करो कोड में जाली नोट सप्लाइगरने वाले मुझरिम को कोड में नहीं तो क्या मंदीर में पेश करेंगे अब निकले यहां से सर प्लीज सर आप मेरी बात मानिये प्लीज मेरे पापा इस मामने में कुछ नहीं जानता हूँ उस पारे में तुम्हारे पापा के बारे में म तुम भी अपने पापा के नक्षे कदम पर चले, तो तुम्हें भी अंदर डाल दूगा, अंदर बैठकर दोनों भजन करते रहें, get lost तुम, उन्हें कुछ भी नहीं करें जबाल, कहां जा रहा है, मुझे पापा को देखना है, ऐसा नहीं होगा वो होगा सर, मैं पापा को देखने को बाद ही जाऊँगा, वो देखे वहाँ पर यह जो लोग है, महनत और इमानदारी से मेरे पापा नहीं ने अपना बनाया, अगर मैं छोटा सा इशारा कर दूँ न, तो अंदर आ जाएंगे फिर समाह नहीं पाओगे उनको, ना तुम, ना तुम्हारे आफिसर, इसलिए मुझे मजबूर बत करो बापा, बापा, यह क्या हुआ, यह किस ने किया, आपका यह हल किस ने किया, तुम यहां क्यों आगे बेटा वर्गिस, तुम भूल गए तुमने किस इंसान पर हाथ उठाया मैंने कुछ नहीं किया, वो एस पी, उसी निप बेटा अजू, रुको, चमाल, रोको स्पाकल को, जल्दी चाओ अजू, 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 रुक चाओ, अगर तुमने अभी इसके साथ कुछ किया, तो मादो भया को नहीं छुड़ा पाओगे, पहले उन्हें यहां से निकालते हैं, उसके बाद मिस से निप्टे, एक मिनट सर, अभी तो मैं जा रहा हूं, लेकिन एक छोटी सी र रियाक्ट, टेस की एमियत को देखते वे लगता है, उन्हें बेल मिलना बहुत मुश्किल होगा, अगर एफ आयर दर्ज नहीं होता, तब तो मैं जरूर बेल के लिए अपलाई कर देता हाई कोट में, लेकिन अब वो मुश्किल है, तो फिर मादो भया, उन्हें रिमांड म मादभ जी असली मुझरिम नहीं है, इसलिए उन्हें छोड़ दिया जाए, बस यही एक रास्ता है, तैंक्स अंकल, सीम साहब का फोन आउट अफ कबरेज है, शायद फ्लाइट में होंगे, दिल्ली जा रहे होंगे, आई जी राज गुपाल भी फोन नहीं उठा रहा है, वो भी कहीं कोई खेल न खेल रहा हूँ, मैं नहीं जानता, यह साज़िश्या नहीं है, पर मुझे पापा को बचाना है, एक एक दिन उनके लिए खत्रा है, कच भी किबाद दे कर, मैं उन्हें वहाँ से बाहा निकालूँगा, कहां से निकाल पाएगा उसे, चंद्रगिरी के माधो का सामराज अब खतम हो चुका है, बचा है उसका बेटा, उस काटे को भी हम बड़े आराम से निकाल देंगे, भले उसका बाप बरगत का पेड़ है, लेकिन हम लोग पूरा जंगल है, और अगर इस जंगल को आप सलाम जब मर रहा हो, तो उसकी दर्दनाक चीख मेरे कानों में जरूर पड़े, अगर तुमने मेरा ये काम कर दिया, तो मैं तुम्हे सोने में तौल दूना, आपका काम पूरा होगा, ये वेट्रिवल पूरा करेगा, अजू, आखिर तुम करना क्या चाहते हो, वो एम्बिलेंस ड्राइवर, वो इस केस की मुख्यकड़ी है, उसे धूंड निकालना होगा, बहुत ज़रूरी है, ये हमारा पहला काम है, अजू, आपका का आपके क्या लिखा है वाई जरा पड़ना, इसमें लिखा है अगर किसी ने भी एम्बिलेंस को गिरा कर भार भागने वाले ड्राइवर को देखा है, तो खृप्या करके उसके बारे में बताएं, बताने वाले के वाश्लाप कुपे जीए है। पर क्या हुआ हो असे मालिक जी को कमाने नका ऊच्छा मोगानओं कै अ मालिक जी का मालिक जी क् sú मलिक जी कर आप ए मालिक जी मैंने उसे वैंने उसे देखा है। आत ल अवन से देखा है today हाँ यही है वो यही है वो बिल्कुल यही है वो लेकिन अभी से रात और रात हम कहां से ढूनेंगे एक तरीका है कोईम बतुर में अन्नपूर्णा राइस मिलकर जो मैनेजर है ना नागराज यह एम्बुलेंस है ना उसी की नाम पर रजिस्टर्ड है यही बंदा बता सकता ह है कि असली कहान क्या है जमान है अपना काम हो गया जब हमारे आदियों उसके पास गये तो उसने सब कुछ बता दिया वो ड्राइवर यहीं है अपने चंद्रगिरी में खेरू उसे जानता है मुझे डर है हमारी प्लाइनिंग फेल हो जाएगी अब हम क्या करें नई भाईया डरने की ज़रूरत नहीं है हमारा ड्राइवर मुस्तफा कोट में हमारे खिलाब कुछ नहीं बोलेगा मुझे यकीन है कोट में माधौ और उसका बेटा हार जाएगा उसके बाद माधौ का बेज़ दिया जाएगा उसका जर्म साबित हो जाएगा धले ही हमारा मकसद पुरा नहीं हो पाएगा कि हम उसे जान से मार देंगे फिर भी वो इनके करपा से जिन्दगी बर चक्के पीशता रहेगा वहाँ जेल की सलाखों के सी क्यों हुआ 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 है आए सर आओ मादो तुम्हें चिंता करने के जरूरत नहीं है वो चैनल्स के रिपोर्टर्स कहा हुआ है सर अभी तक तो नहीं आने वाले दरसल अगर रिपोर्टर्स और मीडिया वाले यहां गए तो तुम्हारी और तुम जैसे पुलीस वालों की बहुत बद्दामी होगी ऐसा मेरा बाता है है सब्सक्राइब अश्या कबर से संधी बोल रहां नहीं जमाल बोल दो चंदर किडी से तामिट वो क्या है कि एस्पी साब की बात बानकर मुझे सब आने के लिए त्यार हो गए पर हम सब ने सूचा कि यहांने से पहले अच्छा किरे में उनकी अच्छी तरह से खातेर दारी कर दी जा है ते ही जरा इदार आना इससे गुंदागी नहीं कहते है यह होती है गुंदागीरी तुम मेंसे कोई भी भगवास नहीं करेंगा उपन किया तो आज पर्गे शक्राइल उन आप्टेंगिया है यूर ओनर, मुजरिम ने देश के खिलाब बहुत संगीन चुनुम किया है अब्जेक्शन, यूर ओनर, मेरे मुअक्किल हमारे शहर के एक इजददार और समाज के प्रतिश्चित व्यक्तियों में गिने जाते हैं वो इन जाली नोटों के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, ये इल्जाम जूठा है असली मुजरिम को कोट में पेश करने की मैं आपसे परमिशन चाहता हूँ येस, प्रोसीड जिस एसपी चंदरशेखर का खून हुआ, ये उसकी एफ़ाई आ रहा है उस सेंबुलन्स को चलाने वाले ड्राइबर का नाम था रसूल मुस्तफा हजूर, गाड़ी में ही चला रहा था पर मुझे नहीं पता था कि उसमें जाली नोट भरे हुए हैं बाद में जब पुलिस ने तहकीकात की, तब मुझे पता चला इन सब में अनुपूर्णा ग्रूप वालों का हाथ है ये सारा जुर्म उन्हीं का किया हुआ है और उसे अरेस्ट करके 14 दिन रिमान में रखने का आदेश देती है और श्री माधव को बाईजद बरी करती है रसूल मुस्तफा के बयान के मताबिक अन्नपूर्णा कंपनी से जुड़े हुए सभी पार्टनों इसको भार्गों को राम को और कृष्णा को जल्द से जल्द अरिस्ट करके कोड के सामने पेश करने की हिदायत देती है कि पिल्स खरيع कि टाम बुझे प्रो μहाई मेंका लुझ मुझे व। कि लुझे ड्तेवाइोंगें कि लुशे लुझे, भी उुझे ऑग हो, यू archive कर दो खिली pat decision कि लो हाद advisor और दो, खिली чा कर दो कि लो टो, खिली आरग को सुशे हो कि लुझे हो! अरे वाह, तुम सबको बहुत फक्र हो रहा होगा, कि आज माधव बाईज़त बरी हो गया, उन्हें हमारी बधाई, वैसे आज से पाँच दिनों के बाद, हमारी नई कम्पनी का भूमी पूजन है, तुम वहाँ आना चाहोगे ना? शायद तुमारे भाई भी तुमारी तरह नियोता देने आया होगे, नियोता नहीं देंगे तो भी आओगे, यह हम अच्छी तरह से जानते हैं, तुम्हें बता दूँ कि यहां के नियम कानून से मैं अच्छी तरह से परचित हूँ, एक अरेस्ट वारंट देख करके हम लोग सुनो अनन्यपुणा भाई हो, मेरे पापा यां खड़े वरने मैं तुमारे सवालोंका जवाब अपने पैड से दीता ह। मैं और मिरा पारD चाहओंगा कि मेरा जनून किसी को बर्बाद कर दे तुम, तुम चाहते हो कि मैं और मेरा परिवार तबाह हो जाए। ब्रदर, जिन्दगी देने वाला जिन्दगी लेता है। एसे लिए मैं भी सही वक्त का इंतजार करूँगा। मैं उस दिन का इंतजार करूँगा जब तुम चार हो जजज के फैसले के बाद मुझे और मेरे परिवार को बर्बात करने के लिए आओगे। जमानत मिलने के बाद यहां पर जरूर आना। चंद्रगीरी का यह जू तुम्हारा इंतजार करेगा। देखते हैं। देखते रहो। यहां क्यों रोप दिया सेफ। तुम्हें चोड़ रहे हैं। इतने सालों तक तुमने अन्नपुर्णा का नमक खाया है। इसलिए वो नहीं चाहते के तुम जेल जाओ। वो लोग तुमसे खुश हैं। तुम्हें हम छोड़ देंगे। मेरे पास आओ कोई रास्ता नहीं था सर। मैंने वही कहा जो वो चाहते थे। अगर नहीं कहता तो मुझे और मेरे परिवार को मार देते रहे। जानता हूँ, इसलिए तो तुम्हें छोड़ रहे हैं। जाओ, भाग जाओ यहां से। जब से पापा जेल से बाहा निकले हैं, मैं इसी वक्त का इंतजार कर रहा था। क्योंकि जमाल कहता है, यह सब काम पापा के सामने मत करो। यहां पर पापा नहीं है, सिर्फ तुम और मैं हूँ। या तर तुम मुझे मारोगे या मैं तुम्हे मारूँगा। इस काम में बहुत हिम्मत और ताकत की जर्रत होगी। अंध। लग। क्योंकि और लूप यहां वां